पिशले दो वर्सों की तुल्ना में इस वर्ष गेहू की पेदवार पांच गुना दुगिनी हो गई है जिससे गेहू की खड़ीदी करने वाला प्रसासनिक तंत्र बेबस नजर आ रहा है कहीं जगह बारदान की आपूर्ती नहीं हो पा रही है तो कहीं परिवहन की कमी दिखाई दे रही है गेहों की फसल तुल्वाने आ रहा है किसानों के लिए मंडी परसासन ने तो खाने पिने की विवस्ता न की है और ना ही चुमाली जिगी टेंपरिचर के बावजूद भी टेंटे की विवस्ता की है किसानों का कहना है कि किराय से किया हो के फसल तुलवाने ट्रेक्टर आयसर लेकर आया है ट्रेक्टर के 2000 उपर परती दीन है और आयसर का 3000 उपरती दीन ऐसे हालात में 4-4 दिन किसान लाइन में खड़ा हुआ है खरीदी परबंदक का कहना है कि परिवहन होगा तो जगह खाली होगी बारदान की कमी है कई क्विंटल गेहों खरीच चुके हैं और वो खुले आस्मान के निचे खेतों में रखा हुआ है अगर पानी आ गया तो सरकार को बड़ा नुक्सान होगा सब्सक्राइब हो गया है जहां जहां भी जगह मिल रही है गेहों को रख्वाने की विवस्तक की जा रही है गेहों की बेदावार ज्यादा हुई है हमारे प्रसासनिक अधिकारी सतत लगे हुए है देपालपूर से विसल चानना की रिपोर्ट हम यह 27 सारीक से आये हुए है अभी तक हमारे खोज नी मतलब टेक्टर बिन तूले हम लाइन में खड़े बोले कि अभी तो 27 का है तूला वलकि हमारा तूलना था हम यह 3-4 तूलें हो यह परेशान हुए लिपाणी नास्टापाणी कुछ ने किस्तर के किसान वह परेशान हुए है हो सरकार कुछ सुनु शुन नी कर रही है के हहूं टोलेंगे सबकार तोलें दाना दाना तो नहीं क्या केसे तो नहीं है, इसे हम किराये से गाड़ी लाए, आइसर लाए, बहुत सारी, उनका 1000-2000 रुपे रोज का किराये लग रहा है, और टेक्टर आये 2-2 रुपे में, और वो भी 5-5 दिन होगे, आज 10 जाद एक टेक्टर काऊगे, गाड़ी काऊगे हम बहुत परेशान हो रहे हैं, सरकास से साथ जल्दी जल्दी कुछ भी निराकरन हो, राजे साथोड करकी यही है कि हम 27 राज से पड़े हैं, और मतला पर एक 4-4-5-5 गाड़ी हम लेका है भर के है, उनका रोज पड़ी होई गाड़ी का एक एक हजार पर बाड़ा हमको देना पड़ रहा है, और तीन हजार में तो हम करके लाए ता चार दिन तो हम पांस दिन होगा जैसे, पांस ज इन सने टेक्टर का भी हमारे घर के है, किसान के है, तो हम थोड़ा एक्जिस्टमेंट कर लेंगे, लेकिन गाड़ी हो की तो यहालत हो रही है, कि हम बहुत पूरी तरह से परेजान हो रहे है, तो गाड़ी खाली हो जाए तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, मतलब वह 3-3-4-4- सन का रहा है, कि बहुत है, इंको माल डालने की जगी ही, बस थोड़ा सा फट पे डाल लेते हैं, थो फूल हो गए हमना माल बस साबा हमार पास जगए ही है, तो अब हम क्या कर दो से जग है न पांड़ा चार चार दिन हो फें लाइन में लगे हुए यह समझ्ची आ है बली राम मंडलो उसकी खत्भी रिइना इसके तोरु के वर्षा में जो खरीदी होती गेहों की पिछले बार 32,000 गेहों खरीदे कियी थी दो मेहने की अवधी में और इस बार हम लोगों ने एक मेहने की अवधी में अभी तक लगभग 1,500,000 गेहों की खरीदी कर ली है जो आउसत से या जो पिछले वर्स की तुलना में ज़री हम देखें तो पांच गुना है नि जो किसान के जो रजिस्ट्रेशन हुए थे पिछले बार तब किसान 50% टर्ण अप कुर रहे थे इस बार जो संख्या है वो काफी जादा है इनकी पैदावार भी जादा है और इसलिए बिवस्थाओं में थोड़ी सी कम्यान हुई है जो डिपार्टमेंट्स हैं इसमें इन हाउस भी जो है वो काफी हद तक फुल हो गया है इसलिए बहुत सारी जगा ऐसी भी हम लोगों ने चिन्हित करके वहां पर खरीदी कराई है जिनका या तो हम लोगों के सहयोग से जो संस्थाय हैं जो स्कूल बिल्डिंग्स है या अधर इंस्टिउशन है उनकी जो तुलाई संभब नहीं हो पा रहा था इसलिए बड़े कांडे पर इन देपादपूर में उसकी तुलाई कराई का जा रही है दिक्कत कुछ समय के लिए हुई थी जिसके बाद थोड़ी देल के लिए पुलिस का इंटर्वेंशन हुआ था और फिर एक किसी वैक्ति ने तो आज कितनी तारीक हो इकतिस है ना इकतिस के बाद भी निराकांड नहीं हो रहा है और जिसके बाद यहां पानी है ना चाह ना खना है 15 किलमेटर से रोज चार दिन के सलंग आ रहे जूप में आ रहे हैं पड़े सान हो रहे हैं कोन्स उनने वाला नहीं है और अंदर एक नंबर लग जा है दो दीन तक मेल्ड सकता है दो दिन माल उतमें लगें तौइस दो दिन और बढ़ जाते हैं तो तो दो दिन ज़ा इद चीन तो जाती है जा हो आको टेक्रट?!" खाली होरी अरहा यह कोई के वानी ऊपर से रो जाए पल्लिया ला रहा है वह रात को वापस पानी आ गया थिर फंगरा क्लिमेटर दूर साके पल्ली दक्के है रखेंगे निलेज बिस्टी है है अब देख रहे हमारा चैनल आज डेब्यू 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें